संसार ये दो विपरीत अवस्थाओं के बीद संतूलन का परिणाम है यहां नकारात्मक वे सकारात्मक दोनों ही प्रकार की ओर जाएं पाई जाती है इसी प्रकार ओर भी कई चीजें है गुण और अवगुण अच्छाई और बुराई दिन और रात सुख और दुख अमरित और जहर प्रेम और घ्रणा सत्य और असत्य तथा जीवन और मृत्यू एक ही सिख्य के दो कहलों है सभी सुन्दर दिखने वाली चीजें वहां भाप उठती दिखती है मृग मरीची काओं का आकरशन सदैव पीड़ा दायक है इनमें उलजने का अर्थ है अपनी तर्क शक्ति होकर इनके भ्रंजाल में फंस्ते चले जाना ब्रंज सच जूट का फर्क मिटाता है जो दुख का बहुत बड़ा कारण है इस अवस्था को समय रहते पहचानना बहुत आवश्यक है ब्रामित होने की अवस्था जानलेवा भी हो सकती है इस से तो बच के रहने में ही भलाई है परिस्थिती कैसी भी हो सत्व असत्य के फर्क को समझने का प्रियास अवश्यकरे सत्य अहिंसक है और असत्य हिंसक सत्य प्रेम वे असत्य घ्रणा फैलाता है सत्य समानता वे असत्य विसमता का पक्सदर है सत्य स्वतंतरता वे असत्य गुलामी देता है सत्य बंधुता वे असत्य शत्रुता फैलाता है सत्य न्याय वे असत्य अन्याय का पक्सदर है सत्य शान्ती जबकि असत्य अशान्ती लाता है सत्य यदि बुद्ध है तो असत्य युद्ध है सत्य नैतिक्ता वे असत्य नैतिक्ता का पक्सदर है सत्य तरक्सील है जैसे ग्रहन के समय बाहर निकलने से आखों वे त्वचा को नुक्सान हो सकता है जबकि असत्य अंधवी स्वास को बढ़ावा देता है जैसे ग्रहन के समय बाहर निकलने से बुरी ताकतें हावी हो जाती है सत्य के प्रतीक भी वास्ट्विक होते हैं जैसे भारत का प्रतीक शेर, अशोक स्तंब, अशोक चक्र जबकि असत्य के प्रतीक कालपनिक होते हैं दुनिया में ड्रेगन नाम की कोई चीज नहीं है यह है एक कालपनिक जीव है इसी प्रकार अंधविश्वास से जुड़े जितने भी प्रतीक हैं इस दुनिया में उनसे कभी भी किसी का भी भला नहीं हुआ है जीवन का एक नियम है जीवन की हर छोटी बड़ी यात्रा की शुरुवात में हम एक दो राहे पर आखड़े होते हैं जहां एक असत्य का रास्ता होता है जिस पर अधिकतर लोग जलते हैं और एक सत्य का रास्ता होता है जिस पर कम लोग जाते हैं असत्य का सुगम मार्ग आपको संकट के बादलों में ले जाता है जबकि सत्य का कठीन मार्ग आपको आपकी सही मंजिल पर ले जाता है मर्जी आपकी है कि आप क्या चुनते हैं जूट का आसानी से प्राप्त भ्रमजाल युक्त अशांत दुख में जीवन या फिर सच का मेहनत से प्राप्त वास्त्विक शांत वे सुख में जीवन